कोविड की तीसरी लहर में छोटे बच्चों को संक्रमण का खतरा अधिक होने का अंदेशा जताया जा रहा है। इसे देखते हुए बच्चों का वैक्सीनेशन भी आवश्यक हो गया है। पिछले दो महीने से दो से आठ वर्षों की बच्चों की कोविड वैक्सीन का ह्यूमन ट्रायल की प्रतीक्षा हो रही थी। आखिरकार भारतीय औषधिक महानियंत्रण ने वैक्सीन का बच्चों पर ट्रायल की अनुमति दे दी।
एम्स नई दिल्ली, एम्स पटना के साथ नागपुर के वरिष्ठ बाल रोग विशेषज्ञ डॉक्टर वसंत खलतकर को ट्रायल की अनुमति प्रदान की गई है। कोविड की पहली लहर में छोटे बच्चों में संक्रमण नहीं के बराबर था। जनवरी महीने में नागपुर जिले में 903, फरवरी में 1741, मार्च महीने में 6966 और अप्रैल महीने में 20,810 बच्चे संक्रमित मिले। चार महीने में कुल 30,420 बच्चे संक्रमित हुए। ऐसे में तीसरी लहर में बच्चों को खतरा अधिक होने की बात विशेषज्ञ जता रहे हैं। दो से अठारह वर्ष उम्र के बच्चों पर भारत बायोटेक कंपनी को कोवैक्सीन के ट्रायल का प्रयास चल रहा था। नागपुर से डॉक्टर खलतकर ने ट्रायल के लिए प्रयास तेज किया। मंगलवार को डीसीजीआई ने उसकी अनुमति दे दी। कैमरा पर्सन राजकुमार मोर के साथ अभिषेक पानसे, बीसीएन न्यूज़ नागपुर।